कोटा जिले के सांगोद विधानसभा क्षेत्र से हीरालाल नागर को भाजपा ने एक बार फिर प्रत्याशी बनाया है। आप साफ तौर से देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर जोश है, उमंग है, लोग ढोल बजा रहे हैं, आतिशबाजी यहाँ पर हो रही है और इसके साथ ही लोगों में जो तीसरी बार उत्साह और उमंग देखने को मिली है, उससे साफ जाहिर होता है कि भाजपा की जो दूसरी लिस्ट आई है, उस दूसरी लिस्ट में सीधे तौर पर हीरालाल नागर को एक बार पार्टी ने फिर मौका दिया है। हम सीधे बात करते हैं। आप बताइए भाई, टिकट मिला है, चौथी बार टिकट मिला है, किस तरह से देखते हैं इसको पूरे?
बहुत अच्छी बात है ना, अब तो जीतेंगे जीतेंगे फाइनल।
आप क्या कहना चाहेंगे,
बहुत अच्छी बात है और उनके अलावा कोई विकल्प भी नहीं था सांगोद में। हीरालाल नागरी एक ऐसा विकल्प है जो सांगोद विधानसभा से भाजपा की सीट को निकाल सकता है।
किन मुद्दों को लेकर के अब ये बीच में जाने वाले हैं?
जनता के बहुत मुद्दे हैं और हीरालाल जी चुनाव जीत लेंगे इस बार, चौथी बार टिकट मिला है उनको, हम सब साथ हैं उनके।
क्या कहेंगे?
तो मनोज जी बोलो।
उनकी सांगोद विधानसभा में जो 15 साल की जो लगातार मेहनत रही है, उसी का फल है कि आज उनको चौथी बार पुनः भारतीय जनता पार्टी ने उनको टिकट दिया है।
भरत सिंह जो विधायक थे वहां पर उन्होंने जीत दर्ज की है और चौथी बार हीरालाल नागर पर पार्टी ने विश्वास जताया है और इस विश्वास के साथ है कि हीरालाल नागर इस बार भी विधायक बनेंगे।
वैसे हीरालाल जी नागर हमेशा से जनता के लिए हमेशा खड़े रहे हैं, किसान नेता हैं, किसानों के लिए हमेशा लड़े हैं। जब वो 2018 में उन्होंने सांगोद क्षेत्र के लिए जो किसानों के लिए सिंचाई योजना स्वीकृत की थी, वो कांग्रेस के मंत्री ने जो विधायक रहे हैं पहले, अभी उन्होंने उसको रोकने का काम किया है। आज किसानों के खेतों में पानी नहीं है, कई सारे विकास कार्य उन्होंने अवरुद्ध कर दिए हैं। जैसे कनवास क्षेत्र में डाइवर्जन चैनल को बनाना था, उसके लिए 6 करोड़ रुपए स्वीकृत किए थे, उसको रोक दिया। ऐसे कई सारे काम भरत सिंह जी ने रोके हैं। विधायक जी पूर्व विधायक हीरालाल जी नागर जो आज वापस प्रत्याशी चुने गए हैं, भाजपा ने विश्वास व्यक्त किया है उन पर, वो वापस उन सभी मुद्दों को लेकर जनता के बीच में जाएंगे, जीत के आएंगे और जो भी विकास अधूरे रहे उनको पूरा करेंगे।
तो साफ तौर से देख सकते हैं कि पार्टी ने एक बार फिर हीरालाल नागर जी को भाजपा से प्रत्याशी बनाया है। सांगोद विधानसभा से पहले भी विधायक रह चुके हैं और इस बार फिर पार्टी ने मौका दिया है। कई मुद्दों पर जनता के साथ खड़े रहते हैं, सिंचाई का मुद्दा हो, किसानों का मुद्दा हो या बिजली का मुद्दा हो, हर मांग को उठाते रहे हैं। और इस बार भी ये देखना है कि ये जीत के आते हैं तो मंत्री बनते हैं या नहीं, ये कहना अभी जल्दबाजी होगी, लेकिन पूरी संभावना ये भी जताई जा रही है कि कोटा से इस बार 2 या 3 मंत्री मिलने वाले हैं। कोटा से एबीपी news के लिए दिनेश कश्यप।